नमस्कार, मैं Advocate Vikas Yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। जैसा कि आपको पता है, हम aibe 18 की प्रिपरेशन के लिए हम वीडियोस की सीरीज़ बना रहे हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन सब्जेक्ट हमने चूज़ किया है जो हम पहले करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सुबह वाले वीडियो में हमने 25 क्वेश्चन कर लिए हैं, अभी हम नेक्स्ट वीडियो देख रहे हैं। Raja Rampal versus honourable speaker Lok Sabha deals with, ये, ये जजमेंट कौन से टॉपिक से रिलेटेड है ये हमें पता करना है। तो ये हमें पता है ये प्रिविलेजेस ऑफ लेजिस्लेटर से रिलेटेड है। इस केस में क्या हुआ था कि भाई एमपी को, एक एमपी थे उनको निकाल दिया गया था, पार्लियामेंट एक्सपल्जन हो गया था, तो उन्होंने इस चीज़ को चैलेंज किया था। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातें बोली थी कि आप एक्सपल्शन नहीं कर सकते, ये डिस्क्वालिफिकेशन और वेकेशन ऑफ सीट दो अलग चीज़ें हैं, एक्सपल्शन अलग चीज़ है। Under article 1 of the constitution India that is Bharat shall be, ये यूनियन ऑफ स्टेट्स है, अपन को पता है, ये अपना आर्टिकल 1 में लिखा हुआ है, प्यारा Bharat. A minister ceases to hold office if he does not become a member of legislature within 6 months is mentioned under, ये आपका आर्टिकल 164 4 में लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है। बेयर एक्ट उठाओ, आर्टिकल 164 खोलो, फटाफट कर दो यार, कोई दिक्कत की बात है नहीं इसमें। Equal pay for equal work for both man and women is proclaimed under, ये मैंने पिछले वीडियो में भी ये क्वेश्चन आया था, तो आर्टिकल 39 डी इसका आंसर है, ये साफ साफ लिखा हुआ है, देख सकते हो आप। Right to freedom to acquire, hold and dispose of property abolished by 44 amendment 1978, सबको पता है, बच्चे बच्चे को पता है। Which one of the following is covered under the definition of state. देखिए इस क्वेश्चन में जो उन्होंने आंसर की दी है एआईबी वालों ने, उसमें इसका एनसीईआरटी आंसर दिया है, लेकिन ये आईएसआई भी, इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट भी स्टेट माना गया है बीएस मिन्हास वर्सेस आईएसआई वाले केस में दुक्की के अकॉर्डिंग। तो इसका आप आंसर देख लेना, आप क्या मार्क करना चाहोगे। इसके अंदर आप ये कुछ जजमेंट हैं, ये इनको ध्यान से देख लेना। ये इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड राजस्थान वाला मोहनलाल वर्सेस में बोला गया था कि वो स्टैट्यूटरी बॉडी है वो स्टेट मानी जाएगी, लेकिन सोम प्रकाश में इसको चेंज कर दिया कि स्टैट्यूटरी बॉडी भी मानी जाएगी और नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी भी मानी जाएगी। R D Shetty versus airport authority of India वाले में बताया गया कि भाई फाइनेंशियल कंट्रोल है, स्टेट कंट्रोल है, फंक्शनल करेक्टर है, अगर ओवर राइडिंग करेक्टर है गवर्नमेंट का तो वो चीज़ भी स्टेट मानी जाएगी। अजय हसिया और प्रदीप कुमार विश्वास में भी कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई कि अगर गवर्नमेंट का कंट्रोल ज़्यादा है, भले ही ये वो कोई <clears throat> पूरे तरीके से गवर्नमेंट चीज़ ना हो, संस्था ना हो, अगर गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस है तो हम मान सकते हैं कि वो एक स्टेट है। काफ़ी बातें इसमें बोली गई थी। फिर बीसीसीआई वाले केस भी आए थे, वो आप देख लेना। The Constitution of India has recognized the concept of tribunals as instrument of quasi judicial administrative adjudication. ये आपको पता है आर्टिकल 323 ए और 323 बी में 323 ए आपको एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के बारे में बताता है, 323 B tribunals for other matters के लिए बारे में बताता है। The question whether the fundamental rights can be amended under Article 368 came for consideration first time in, देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, थोड़ा इसको ध्यान से देख रहा। इसका आंसर वह शंकरी प्रसाद है। देखिए सबसे पहले केस आया था शंकरी प्रसाद 1951 में, इसके अंदर जो फर्स्ट अमेंडमेंट थी कॉन्स्टिट्यूशन की उसको लेके इसको चैलेंज किया गया था कि फिर उसके बाद आया सज्जन सिंह, वो आपको 1965 में आया था। थोड़े ईयर याद करते चलना क्योंकि कई बार ईयर पूछ लेता है। 65 में आया था तो उसमें भी बोला गया था कि अमेंड कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, पार्लियामेंट के पास पावर है, वो अमेंड कर सकता है। गोलकनाथ 1971 में आया, उसने बोला कि नहीं अमेंड नहीं कर सकते, बिल्कुल भी छोटा सा भाग नहीं कर सकते। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट 1971 को इसके अंदर चैलेंज किया गया था। केशवानंदा भारती में दोबारा बोला गया कि अमेंड कर सकते हो लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकते, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर जुडिशियल रिव्यू हो गया आपका, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो गए, और भी बहुत सी चीज़ें हैं, ठीक है। तो इन चीज़ का ध्यान रखना कि क्या मतलब पूछ लेता, कई बार डेट्स वगैरह पूछ लेता है, ध्यान रखना इन चीज़ों का। A law which violates fundamental rights is not nullity or void ab initio but becomes only unenforceable, this doctrine is called. ये कल अपन ने क्वेश्चन किया था, क्वेश्चन नंबर 25 में है डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स, आप वहाँ से पढ़ लेना, कोई दिक्कत है नहीं। Equality of opportunity admits discrimination with reasons it was observe by apex court in. देखिए ये आपका सिंपल सा केस है, state of Kerala versus N N Thomas में बताया गया था कि जो एस सी एस टी को जो एल डी सी के जो एग्ज़ाम थे, मतलब उनकी जो क्लर्क थे वो, उनको प्रमोशन के लिए यू डी सी का जो एग्ज़ाम था उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा टाइम दे दिया गया था। तो इस चीज़ को चैलेंज किया गया था कि भाई ये जो अपॉर्चुनिटी इनको दी जा रही है सही है या गलत है। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये वैलिड है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। The Sampoorna Grameen Rozgar Yojana universal rural employment programme was launched in 2001 and was implemented through. देखिए ये एक प्रकार का करंट अफेयर क्वेश्चन कह सकते हैं, तो इसका पंचायत राज इंस्टीट्यूशन आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं इसमें। एक दो क्वेश्चन करंट अफेयर के दे देते हैं, ठीक है, डरने वाली कोई बात है नहीं, छोड़ दोगे तो कोई बड़ी पहाड़ थोड़ा ना टूट जाएगा। एंट्री नंबर 22 of the concurrent list deals with, ये देखिए कल भी अपन ने क्वेश्चन किया था कि सेवन्थ शेड्यूल को आप एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको पढ़ना आना चाहिए। पीछे कॉन्स्टिट्यूशन के पीछे वाले पन्नों में सेवन शेड्यूल है, उसमें union list, state list, concurrent list के सारे सब्जेक्ट दिए हैं, आप वहाँ से देख सकते हो। जैसे इसमें आप देखोगे कॉन्करेंट लिस्ट में जो आइटम नंबर 22 है उसके अंदर दिया हुआ है trade unions, industrial and labour disputes. Which article under the Constitution of India talks about the participation of workers in the management of industries? ये भी साफ है, अपना बेयर एक्ट खोलो, 43 है, देखो आगे बढ़ो करके, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। सेल्वी डॉटर्स कविता, देखिए आप ये देखोगे ना तो ये Selvi versus state of Karnataka के फैक्ट है जो अपन ने कल किया था। इसके अंदर आपका ब्रेन मैपिंग, पॉलीग्राफ टेस्ट और नार्को एनालिसिस, ये कंपलसरी अगर कोई कराना चाह रहा है तो ये आपका वायलेशन है आर्टिकल 20 क्लॉज 3 एंड 21 का, जो आपका सेल्फ इंक्रिमिनेशन के बारे में बताता है, ठीक है। तो इसका आंसर फर्स्ट आ जाएगा। कल भी आया था ये क्वेश्चन, अपन ने कल किया था। According to Article 71, disputes arising in connection with the elections of a president or vice president are to be inquired into and decided by. ये 71 आप खोल लीजिए बेयर एक्ट में आर्टिकल, उसके अंदर देखोगे तो सुप्रीम कोर्ट लिखा हुआ है साफ की साफ स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको।
Donoughmore committee report on ministers power 1932 relates to, ये भी एक प्रकार से कह सकते हो न्यूज़ में शायद आया होगा इसलिए उन्होंने पूछ लिया। ये आपका देख सकते हो फैक्चुअल क्वेश्चन है, पता है तो पता है, बाकी कितना ही पढ़ लो, जिसको नहीं पता तो नहीं पता, ठीक है, आगे बढ़ो। If by imposing solitary confinement there is a total deprivation of community और फ्रेंडशिप, ये देखिए ऐसा है कि कई बार जैसे कुछ कैदियों को मतलब बोलते हैं कि भाई उनको बिल्कुल सोल जो सेल होता है उसके अंदर भेज देते हैं, वहाँ पे कोई उनको दिखता नहीं है, धूप की रोशनी भी नहीं आती ना, वो जो कैदी वगैरह होते हैं उनसे वो मिल सकते हैं। तो ये एक प्रकार का आर्टिकल 21 का वायलेशन है। ये सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेटिव में बोला गया था, ठीक है, ध्यान रखना, ये थोड़ा केस अच्छा केस था ये। In State of Karnataka versus Union of India 1978, appointment of a commission by the Union Government under Section 31 of the Commission of Inquiry Act to look into the charges of corruption at extra against the Chief Minister and other ministers of the state was challenged. It was held. देखिए यही बोला गया था कि भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपना एक कमीशन बनाया, तो ये स्टेट ऑफ कर्नाटका ने इस चीज़ को चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट में कि भाई ये आप आर्बिट्रेरी है, ये फेडरल प्रिंसिपल का वायलेशन है, ऐसे उन्होंने इस उनकी दलीलें थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं ऐसा कुछ नहीं, कोई भी फेडरल स्ट्रक्चर यहाँ पे डेमोलिश नहीं हुआ, ठीक है। तो केस डिसमिस हो गया था यहाँ पे और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जीत गई थी। Equality is a dynamic concept with many aspects and ये देखिए दुक्की में एक एक लाइन लिखी हुई है, इन तीन वर्ड्स को याद रखना, क्रिब्ड, कैम्बिड और कॉन्फाइंड। ये तीन वर्ड्स जो कहे गए हैं इक्वलिटी के रिगार्डिंग, ये इसी केस में गए गए थे, E P Rupaiah versus state of Tamil Nadu में, ये आप ध्यान रखना। और ये जो वाली लाइन है ना, in fact equality and arbitrariness are sworn enemies, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको थोड़ा ध्यान करके चलना। ये दो लाइन लेके ही क्वेश्चन आ रहा है, यूजीसी नेट में भी यही लेके क्वेश्चन आ रहा है, सीयूटी में भी कई बार आ गया है और इसके अंदर भी आप देख सकते हो, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट केस हो जाता है। Directive principle are justiciable as fundamental rights, non justiciable, ये आप देखो आपको पता ही है, ये भी क्वेश्चन हमने पिछली बार किया है कि नॉन जस्टिफिएबल होते हैं, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन इसका हो जाएगा। Who has the power to dissolve the Lok Sabha, ये सबको पता है, प्रेसिडेंट। आगे बढ़ो। An amendment of the constitution can be initiated by introduction of bill for such purpose, तो ये किसी भी हाउस में कर सकते हो, या तो लोअर हाउस में या अपर हाउस में कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात है नहीं इसमें। Which of the following is true in respect of a government contract which does not conform to provision of article article 299, ये गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताता है। देखिए मैं इसके बारे में श्योर नहीं हूँ क्योंकि मैंने थोड़ा पढ़ा ये, थोड़े से मैंने वेबसाइट पे भी थोड़ी रिसर्च की थी, आईएएस वाली, दृष्टि आईएएस वाली भी, वाजीराम आईएएस वाली भी। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये थोड़ा, या तो ये क्वेश्चन में मिसप्रिंट है या फिर ऑप्शन की दिक्कत है, वो आप देख लेना। मेरे अकॉर्डिंग फोर्थ ऑप्शन होना चाहिए। Which of the following are included in the concept of state under article 12। देखिए ये स्टेट वाला क्वेश्चन इसी मतलब दो बार आ रहा है, तो एक क्वेश्चन तो आप मान के चलो आएगा ही आएगा, कुछ कह नहीं सकते। देखिए इस क्वेश्चन में यूनिवर्सिटी को भी कई बार स्टेट माना गया, अगर प्राइवेट है भले ही, तो अगर उसका कंट्रोल स्टेट के पास है तब भी वो स्टेट मानी जाएगी। लेकिन यहाँ पे अगर मोस्ट अप्रोप्रिएट की बात करें तो रेलवे बोर्ड और इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड स्टेट होगा, जुडिशरी आपका स्टेट नहीं होता है, ठीक है।
कभी कभी जुडिशरी अगर रूल मेकिंग का काम करे तो आप स्टेट कह सकते हो, लेकिन अगर वो ओनली जुडिशरी का काम करती है तो वो स्टेट नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी बार क्लैरिफाई किया है कि जुडिशरी एक्शन स्टेट एक्शन नहीं माने जाएंगे, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान रखना इस चीज़ का। The word procedure established by law in article 21 means, ये सिंपल पता है आपका कि भाई procedure laid down by competent authority से हो, प्रोसीजर हो, उसका एक प्रूफ हो, वेल उसको अच्छे से मॉडिफाई किया हो, ठीक है, तभी वो वैलिड लॉ माना जाएगा। ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। चलिए बाद में मिलते हैं, आगे के पच्चीस क्वेश्चन अपन बात करेंगे, ठीक है, ओके।